नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करेंगे आर ए एस मुख्य परीक्षा में राजस्थान हिस्ट्री से आए हुए आज तक के सभी क्वेश्चन के बारे में कि कौन से ईयर कौन से क्वेश्चन पूछे गए थे। तो इससे हमें ये पता चल जाएगा कि किस टॉपिक से कौन कौन से क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं और बार बार रिपीट कौन से क्वेश्चन हो रहे हैं या टॉपिक कौन से रिपीट हो रहे हैं। इससे पहले हम हमारी पहली क्लास के अंदर भारतीय इतिहास से आज तक पूछे गए आर ए एस मुख्य परीक्षा में सभी प्रश्न पर चर्चा कर चुके हैं। ये हमारी दूसरी क्लास है, इसमें हम राजस्थान हिस्ट्री से जितने भी क्वेश्चन आए हैं उन पर बात करेंगे। तो 2021 में प्राचीन व मध्यकालीन भारतीय इतिहास की बात कर रहे हैं हम। तो प्राचीन व मध्यकालीन भारतीय इतिहास में 2021 से कोई क्वेश्चन नहीं आया था। 2018 में एक क्वेश्चन आया था, 10 अंक का आया था और इसमें तीन सभ्यताएं पूछी गई थी, बागोर, कालीबंगा और आहड़। इनके बारे में थोड़ा विवरण देना था। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो 2016 का आर ए एस मेंस था, 2016 के आर ए एस मेंस में एक दो, दो अंक का क्वेश्चन आया था अभिलेख से, घोसुंडी अभिलेख का क्या महत्व है। इसके बाद 2013 के मेंस के अंदर एक क्वेश्चन आया था, 20 अंक का आया था। उस समय जो 10 अंक वाला फॉर्मेट है अभी वर्तमान में 100 शब्द और 10 अंक का, वो उस समय 200 शब्द और 20 अंक का फॉर्मेट हुआ करता था। 2013 के मेंस में एक बड़ा क्वेश्चन आया था कि मालदेव के हुमायूं व शेरशाह के साथ संबंधों की आलोचनात्मक विवेचना कीजिए। अगर हम बात करें 2010 के आर ए एस मेंस की, तो 2010 के आर ए एस मेंस में एक तो दुल्ले राय पर क्वेश्चन आया था जो 2 अंक का था। इसके बाद सवाई प्रताप सिंह के राज्यकाल में जयपुर की कला के बारे में क्वेश्चन पूछा गया था, ये 4 अंक का था। जो भी 5 अंक का फॉर्मेट है वो पहले 4 अंक का फॉर्मेट हुआ करता था, उसमें क्वेश्चन पूछा गया था। एक तुंगा का युद्ध है वो पूछा गया था, वो भी 4 अंक का पूछा गया था। इसके बाद अगर हम बात करें राजस्थान की कला, साहित्य, संस्कृति, धरोहर और शिल्प के बारे में, यानी कि आर्ट एंड कल्चर के बारे में, तो जो हिस्ट्री है उसकी तुलना में जो प्राचीन और मध्यकालीन राजस्थान का इतिहास है उसकी तुलना में जो राजस्थान की कला संस्कृति है, साहित्य, धरोहर, शिल्प है, इस वाले टॉपिक से, इस वाले खंड से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जा रहे हैं। 2021 में यहाँ से 3 क्वेश्चन पूछे गए थे, जबकि हिस्ट्री से प्राचीन और मध्यकालीन राजस्थान के इतिहास से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया था। तो 2021 वाले मेंस में रावण हत्था ये कोई वाद्य यंत्र है, इसके बारे में पूछा गया था, 2 अंक का क्वेश्चन आया था। इसके बाद मंदिर वास्तुकला में राज सिंह शैली की विशेषताओं का परीक्षण कीजिए, ये 5 अंक का क्वेश्चन आया था।
इसके बाद अगर हम बात करें तो राजस्थान के शास्त्रीय साहित्य में चारण साहित्य की महत्ता का परीक्षण कीजिए, ये दस अंक का बड़ा क्वेश्चन आया था 2021 के मेंस में। अगर हम बात करें 2018 के मेंस की, तो अगर हम बात करें 2018 के मेंस की तो इसमें हम देखते हैं कि जो पहला क्वेश्चन था वो है विश्व वल्लभ ग्रंथ का संक्षिप्त विवरण दीजिए, दो शब्द का आया था। इसके बाद आया था डूंगजी और ज्वारजी कौन थे, ये भी दो अंक का आया था। इसके बाद मोलेला कलाकारों द्वारा टेराकोटा वस्तुओं के निर्माण में प्रयुक्त विधि का वर्णन कीजिए, ये पाँच अंक का क्वेश्चन आया था। इसके बाद अगर हम बात करें 2016 के RAS Mains की, तो 2016 का जो RAS Mains था इसमें जो पहला क्वेश्चन था वो था राजस्थान के दुर्ग स्थापत्य की प्रमुख विशेषताओं का विवेचन कीजिए, ये पाँच अंक का क्वेश्चन आया था। इसके बाद आया था राजस्थान की राजस्थान चित्रकला की बूंदी और किशनगढ़ शैलियों की समानता और भिन्नता को रेखांकित कीजिए, यहाँ से पाँच अंक का क्वेश्चन पूछा गया था 2016 में। अगर हम बात करें 2013 के RAS Mains की, अगर हम बात करें 2013 के RAS Mains की, तो 2013 का जो RAS Mains है इसमें राजस्थान आर्ट और कल्चर है, इस वाले खंड से क्वेश्चन पूछा गया था कि नाथ द्वारा चित्रकला की किन्हीं दो प्रमुख विशेषताओं का उल्लेख कीजिए, दो अंक का क्वेश्चन पूछा गया था। इसके बाद रणथंभौर के दुर्ग के सैन्य महत्व को समझाइए, यहाँ से पाँच अंक का क्वेश्चन पूछा गया था। अब इसके बाद हम बात करते हैं RAS Mains 2012 की। जो RAS Mains 2012 का था उसमें जो राजस्थान का आर्ट और कल्चर है इससे बहुत ज़्यादा संख्या में क्वेश्चन पूछे गए थे। ज़्यादातर अंक जो क्वेश्चन है वो अति लघुत्तरात्मक और लघुत्तरात्मक टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे। बड़े क्वेश्चन दो ही थे 2012 में। एक तो दादू पंथ की चार शाखाओं का इसने पूछा था दो अंक में, मध्यकालीन पगड़ियों के प्रकार पूछे थे दो अंक में, वागड़ी बोली पूछी थी दो अंक के, और अल्लाह जिलाबाई के बारे में पूछा था दो अंक का, उद्योतन सूरी के बारे में पूछा था दो अंक का, गागरोन दुर्ग के स्थापत्य का वर्णन कीजिए चार अंक का, जो उसमें चार अंक का फॉर्मेट था, अभी पाँच अंक का फॉर्मेट है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा था राजस्थान की उन जातियों पर प्रकाश डालिए जो संगीत विद्या में पारंगत थी। इसके बाद अगर हम बात करें तो राज युद्ध विरोधी काव्य राधा के बारे में पूछा था जो चार अंक का था, और डॉक्टर एल पी टेसिटोरी के बारे में पूछा था, ये भी चार अंक का पूछा गया था। इसके बाद अगर हम बात करें तो राजस्थान के मेलों और त्योहारों की प्रमुख विशेषताओं का वर्णन कीजिए, ये छह अंक का बड़ा क्वेश्चन पूछा गया था। इसके बाद अगर हम बात करें तो बात और ख्यात के अंतर को शो उदाहरण स्पष्ट कीजिए, ये बड़ा क्वेश्चन पूछा गया था 200 शब्द का। इसके बाद अगर हम बात करते हैं 2010 की RAS Mains की, तो 2010 का जो RAS Mains था, इसमें पहला क्वेश्चन था मोरचंग दो अंक, थेवाकला दो अंक, गेर नृत्य दो अंक, नौ चौकी नृत्य दो अंक, चतरा चौथ दो अंक, मंडन सूत्रधार दो अंक, तीज त्योहारा बावड़ी लेडुबी गणगौर दो अंक का यहाँ से पूछा गया था। इसके बाद अगर हम बात करें तो जो दो आठवां क्वेश्चन था 2010 में, वो था राजस्थान की शिल्प जातियाँ, चार अंक का पूछा गया था। राजस्थान में शक्ति पूजा चार अंक का पूछा गया था। मध्यकालीन राजस्थान के भक्ति संतों एवं लोक देवताओं का वर्णन कीजिए, ये 200 शब्द में बड़ा क्वेश्चन पूछा गया था। इसके बाद अगर हम बात करते हैं 2008 की 2008 के RAS Mains की, तो 2008 के RAS Mains में भी अच्छे क्वेश्चन पूछे गए थे, दो दो अंक और चार चार अंक के। तुकनगिर वैशाली के बारे में पूछा गया था, ये तुरा कलंगी नृत्य से संबंधित वाला है, दो अंक का पूछा गया था। तासा के बारे में पूछा गया था, रासधारी ख्याल के बारे में पूछा गया था, संत राणाबारी बाई के बारे में पूछा गया था, पथवारी के बारे में पूछा गया था, चित्रशाला के बारे में पूछा गया था, नज़ीर फड़ के बारे में पूछा गया था, बरी पटला के बारे में पूछा गया था, गिद्दड़ नृत्य के बारे में पूछा गया था। ये सभी के सभी है वो दो दो अंक वाले ही पूछे गए थे। इसके बाद अगर हम बात करें तो चैत्र के चैत्र से फाल्गुन के राजस्थानी त्यौहार पूछे गए थे, यानी कि चैत्र से फाल्गुन महीने के बीच में आने वाले जो राजस्थानी त्यौहार है उनके बारे में पूछा गया था, चार अंक का क्वेश्चन था। इसके बाद नेक्स्ट था जनजातियों के वैवाहिक रीति रिवाज के बारे में पूछा गया था, ये भी चार अंक का था। इसके बाद देवजी के बारे में पूछा गया था, चार अंक का। कवि माघ के बारे में पूछा गया था, चार अंक का। मध्यकालीन राजस्थान के सामाजिक ढांचे पर प्रकाश डालिए, ये बड़ा क्वेश्चन था, 200 शब्द और छः अंक का। ये वाला फॉर्मेट पहले हुआ करता था, अब नहीं है। अब बड़ा जो क्वेश्चन है वो सौ शब्द और दस अंक का होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थान में लोकप्रिय विभिन्न हस्तकलाओं का वर्णन कीजिए। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, राजस्थानी चित्रकला के विभिन्न समुदायों उनकी विषय वस्तु का वर्णन कीजिए। इसके बाद नेक्स्ट था, राजस्थानी लोक कहावतें, धर्म, दर्शन, नीति, कृषि, अकाल, सामाजिक रीति रिवाज आदि दर्शन होती है, सो उदाहरण स्पष्ट कीजिए। ये भी बड़ा क्वेश्चन है, वो पूछा गया था। इसके बाद बात हम हम करते हैं राजस्थान का जो आधुनिक इतिहास है, आधुनिक राजस्थान का जो इतिहास है उसके बारे में। तो जो मॉडर्न राजस्थान हिस्ट्री है उससे बात करें तो यहाँ से लगभग बड़े ही क्वेश्चन पूछे गए हैं। 2021 के मेंस की बात करें तो एकीकृत राजस्थान में सिरोही के विलय पर संक्षिप्त लेख लिखिए, 50 शब्द में पाँच अंक में पूछा गया था। 2021 का जो इस बार वाला RAS Mains हुआ था उसमें दो क्वेश्चन पूछे गए थे पाँच पाँच अंक के। राजस्थान में बेंगू किसान आंदोलन का आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए।
इसके बाद अगर हम बात करते हैं 2018 के मेंस की, तो राजस्थान में जागीरदारी क्षेत्रों में कृषक असंतोष के कारणों की विवेचना कीजिए, पाँच अंक का पूछा गया था। 2016 के अगर RAS Mains की बात करें तो राजस्थान के प्रजामंडल आंदोलन की मूलभूत विशेषताओं को स्पष्ट कीजिए, ये दस अंक का बड़ा क्वेश्चन पूछा गया था। इसके बाद अगर हम तेरह के RAS Mains की बात करें तो जयपुर के प्रजामंडल का 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन के प्रति क्या दृष्टिकोण था, ये छोटा क्वेश्चन पूछा गया था, दो अंक का। फिर इसके बाद 2012 का जो RAS Mains था उसमें डाबड़ा किसान आंदोलन पूछ लिया था, दो अंक का। और राजस्थान की राजनीतिक जागृति में प्रजामंडल आंदोलन आंदोलनों की भूमिका का परीक्षण कीजिए। अगर हम इतने जो 2012 से लेकर के 2021 तक जितने भी RAS Mains हुए हैं उनमें अगर हम एक बात ध्यान से देखें तो किसान आंदोलन किसान आंदोलन और प्रजामंडल आंदोलन से बड़े क्वेश्चन आ रहे हैं, लगातार आ रहे हैं। तो ये टॉपिक है वो अति महत्वपूर्ण टॉपिक है, वो हो जाता है, लगातार आ रहे हैं, कोई छोटा क्वेश्चन आया ही नहीं। एक डाबरा किसान आंदोलन के बारे में 2012 में दो अंक का पूछा था और सभी बड़े क्वेश्चन आ रहे हैं जो प्रजामंडल आंदोलन और किसान आंदोलन से संबंधित थे। इसके बाद अगर हम बात करें 2010 के RAS Mains की, तो 2010 का जो RAS Mains था उसमें जो आधुनिक राजस्थान का इतिहास है उसके बारे में बात करें तो कालीबाई से दो अंक का क्वेश्चन पूछा गया था, सागरमल गोपा से दो अंक का क्वेश्चन पूछा गया था, राजपुताना मध्य भारत सभा के बारे में चार अंक का क्वेश्चन पूछा गया था। फिर ईस्ट इंडिया कंपनी एवं विभिन्न राजपुताना राज्यों के बीच 1803 से 1823 के दौरान हुई संधियों पर प्रकाश डालिए, ये बड़ा क्वेश्चन आ गया था। इसके बाद राजपुताना के प्रजामंडलों का जनता के सामाजिक आर्थिक उत्थान के योगदान पर चर्चा कीजिए, 200 शब्द और छह अंक का क्वेश्चन आ गया था। इसके बाद अगर हम बात करें 2008 के RAS Mains की, तो 2008 का जो RAS Mains था यहाँ से बड़े क्वेश्चन पूछे गए थे, छोटे क्वेश्चन नहीं पूछे गए थे, पचास पचास शब्द वाले जो लघुत्तरात्मक क्वेश्चन है वो पूछे गए थे। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजस्थान का योगदान और अजमेर मेरवाड़ा का राजस्थान में विलय और राजस्थान के स्वतंत्रता आंदोलन में महिलाओं की राजनीतिक सहभागिता की विवेचना कीजिए। तो ये क्वेश्चन आए थे चार चार अंक के पचास पचास शब्दों के। इसके साथ हमने राजस्थान की हिस्ट्री से आज तक जितने भी क्वेश्चन आए हैं RAS Mains में 2008 से लेकर के 2021 तक, उन सभी पर चर्चा कर ली है। और हमारी नेक्स्ट क्लास है वो प्रत्येक सब्जेक्ट वाइज चलती रहेगी। अभी हम नेक्स्ट क्लास में वर्ल्ड हिस्ट्री में कितने क्वेश्चन पूछे गए थे उनके बारे में चर्चा करेंगे और उसके बाद हमारे जो नेक्स्ट सब्जेक्ट है उन पर भी हम चर्चा करेंगे। तो इसलिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि हमारी आने वाली वीडियो भी है वो आपको मिलती रहे। धन्यवाद।